सबसे पहले आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं, हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए आप असाइनमेंट कब से Submit करवा सकते हैं, असाइनमेंट जमा करने की कंफर्म लास्ट डेट क्या है और जो भी लास्ट डेट है इसको एक्सटेंड किया जाएगा या फिर नहीं किया जाएगा। और दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए इस बार आपको असाइनमेंट ऑनलाइन जमा करना होगा या फिर ऑफलाइन जमा करना होगा, इसके बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए। पहले हम बात करते हैं कि असाइनमेंट जमा करने की कंफर्म लास्ट डेट क्या है। तो दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए असाइनमेंट जमा करने की कंफर्म लास्ट डेट है 30 सितंबर 2023। लेकिन ये जो 30 सितंबर है इसको एक्सटेंड किया जाएगा और आपको 31 अक्टूबर तक असाइनमेंट Submit करने का मौका दिया जाएगा। IGNOU की तरफ से एक गाइडलाइंस आया है पूरे 3 पेजों का, उसमें आपको ये बताया गया है कि आपको असाइनमेंट कैसे बनाना होगा, असाइनमेंट बनाते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, जिसके बारे में मैंने आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल में बता रखा है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो देख लेना और उसके बाद ही आप असाइनमेंट को लिखना शुरू करना। तो इसमें आपको सबमिशन के बारे में भी बताया गया है। तो अब हम बात करेंगे कि दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए आप असाइनमेंट कब से Submit करवा सकते हैं, तो उसको भी आप समझ लीजिए। तो जैसा कि यहाँ पर आपको बताया गया है कि सितंबर में असाइनमेंट को Submit कर सकते हैं, फर्स्ट सितंबर से असाइनमेंट सबमिशन स्टार्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर 1 सितंबर दिया गया है तो आप बिल्कुल ही 1 तारीख को असाइनमेंट जमा करने मत जाना क्योंकि Submit नहीं होगा। अब इसको आप समझो। देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए असाइनमेंट सितंबर में Submit होंगे, तो 7 सितंबर के बाद आप अपना असाइनमेंट जिस भी मोड में आपको Submit करने के लिए बताया जाता है 7 सितंबर के बाद आप अपना असाइनमेंट Submit करवा सकते हैं। और अब हम बात करते हैं कि दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए आपको असाइनमेंट किस मोड में Submit करना होगा, ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन। तो उसके लिए आपको हमारे वेबसाइट पर आना होगा, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा असाइनमेंट सबमिशन मोड, इस पर आप क्लिक करेंगे, ये पोस्ट ओपन हो जाएगा जहां पर दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए जो असाइनमेंट सबमिशन का जितने भी गाइडलाइंस है, जो भी रीजनल सेंटर की तरफ से जितने भी गाइडलाइंस आने वाले हैं, सभी आपको एक ये सिंगल पेज पर ही इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। असाइनमेंट Submit करने के लिए आपको कई ऑप्शन दिए जा सकते हैं, जैसे कि ऑफलाइन स्टडी सेंटर पर, जो कि ज्यादातर ऑफलाइन ही Submit होते हैं, लेकिन कई बार आपको कोरियर के माध्यम से Submit करने के लिए बताया जाता है, कभी आपको ईमेल के माध्यम से बताया जाता है, या फिर कभी आपको गूगल फॉर्म के माध्यम से भी Submit करने के लिए बताया जाता है। और बाकी जो आपका प्रोजेक्ट रिपोर्ट वगैरह है वो Submit करने के लिए भी लिंक जब आ जाएगा तो यहाँ पर मैं इसे अपडेट कर दूंगा। आपको क्या करना है, आपका जो भी रीजनल सेंटर है वो आपको यहाँ पर चेक करना है और वेबसाइट को मैं कब अपडेट करता हूँ वो भी यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। तो अभी क्या है कि दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए ऐसे जितने भी रीजनल सेंटर है जो असाइनमेंट को ऑफलाइन मोड में Submit लेने वाले हैं उनका डिटेल्स मैंने यहाँ पर पहले ही अपडेट कर दिया है। जैसे कि अलीगढ़ रीजनल सेंटर का, भागलपुर रीजनल सेंटर का, भुवनेश्वर रीजनल सेंटर का, चंडीगढ़ रीजनल सेंटर का, देहरादून का, इसके अलावा जोरहाट का, साथ ही में करनाल का भी आपको मिल जाएगा, खन्ना का भी मिल जाएगा, लखनऊ का भी आपको मिल जाएगा। इसके अलावा नोएडा रीजनल सेंटर का भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर दिया गया है। और इसके अलावा आप देखेंगे तो वाराणसी रीजनल सेंटर का भी जो डिटेल्स है वो यहाँ पर अपडेट कर दिया गया है। और जो आपका श्रीनगर रीजनल सेंटर है वो भी असाइनमेंट को ऑफलाइन मोड में ही सबमिट लेने वाले हैं। बाकी जो भी रीजनल सेंटर है जिनका डिटेल्स यहाँ पर अभी अपडेट नहीं हुआ है तो उनके तरफ से चांस है कि जो आपका असाइनमेंट है वो ऑनलाइन मोड में सबमिट लिए जा सकते हैं। तो जब डिटेल्स आ जाएगा, गाइडलाइंस आ जाएगा तो उसे मैं यहाँ पर अपडेट कर दूंगा। तो बस आप इस वाले पोस्ट को टाइम टू टाइम चेक करते रहना, जैसे ही कोई नया अपडेट आता है यहाँ पर मैं अपडेट कर दूंगा। तो आपका असाइनमेंट ऑनलाइन जमा होगा या फिर ऑफलाइन, वो आपको इसी वाले पोस्ट पर पता चल जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर बाई चांस अगर आपके रीजनल सेंटर की तरफ से असाइनमेंट सबमिशन का कोई भी मोड आपको नहीं बताया जाता है तो जो भी आपका स्टडी सेंटर है, स्टडी सेंटर पर आपको जाना होगा और वहां पर आपको अपना assignment by hand offline mode में सबमिट करना होगा। फिलहाल अभी आपके पास असाइनमेंट बनाने के लिए काफी ज्यादा समय बचा हुआ है, आप तसल्ली पूर्वक अपना असाइनमेंट बना सकते हैं। असाइनमेंट को आप अच्छे से बनाइए क्योंकि असाइनमेंट का जो 30% रहता है वो आपके फाइनल में ऐड होता है, जिसके वजह से आपका जो पूरा ओवरऑल परसेंटेज रहता है वो इंक्रीज हो जाता है। तो आप जितना अच्छा असाइनमेंट बनाएंगे आपको उतने ही अच्छे नंबर दिए जाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक नीचे दिया हुआ है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।